नमस्कार साथियों, आप लोगों का स्वागत है गजकेसरी बायो क्लासेस में। और आज हम BSc.1st year के ऑर्गेनिक CHEMISTRY में alkane का चैप्टर जो चल रहा था उसके बाद उसके आगे हम देखेंगे। कोरे हाउस हमने बता दिया था, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ जो अभिक्रिया के साथ क्रिया है वो हम बता रहे थे कि एथिल मैग्नीशियम आयोडाइड जब जब हाइड्रोलाइसिस होगा, इसका अपचयन होगा, एच वाटर के साथ क्रिया होगी तब होगा कि वाटर के साथ क्रिया होगी तो एथेन बनेगा, तब एथेन बनेगा और I M G O H बनेगा। ठीक है, ऐसे ही C H three M G I के साथ जब क्रिया होगी, एथाइल, एथाइल अल्कोहल की क्रिया होगी तब मीथेन बनेगा और M G I O two O C two O five हमें प्राप्त होगा। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ यही क्रिया है। इसके बाद M C two H five M G I जो है के साथ जब अमोनिया के साथ जब क्रिया करेगा तब एथेन प्राप्त मिलेगा और M G I N H two प्राप्त होगा। Isopropyl magnesium iodide, isopropyl magnesium iodide के साथ जब वाटर के साथ क्रिया होगी तब प्रोपेन प्राप्त होगा और एम जी आई ओ एच प्राप्त होगा। एल्कोहल कार्बनिक यौगिक या वसीय अम्लों के साथ जब लाल फास्फोरस की क्रिया या एच तथा एच आई के द्वारा अपचयन किया, किया जाता है, लाल फास्फोरस और एच आई के द्वारा जब अपचयन किया जाता है तब क्या होता है देखें, एथिल अल्कोहल की क्रिया C two H five O H की क्रिया जब एच आई के साथ होगी लाल फास्फोरस की उपस्थिति में और डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर तब एथेन प्राप्त होगा सी टू एच सिक्स और वाटर प्राप्त होगा एच टू ओ और आई टू हमें प्राप्त होगा। एसिटल्डिहाइड की क्रिया जब एच आई के साथ होगी लाल फास्फोरस और डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड की उपस्थिति में तब एथेन हमें प्राप्त होगा, एच टू ओ प्राप्त होगा और आई टू हमें प्राप्त होगा। ठीक है, तो हमें एसिटल्डिहाइड के साथ क्रिया कराने पर भी एथिन और एथिन और वाटर आई टू प्राप्त हो रहा है और एथिल अल्कोहल के साथ भी क्रिया कराने पर भी हमें यही सब प्राप्त हो रहा है। ठीक है, एसीटोन के साथ क्रिया कराएँ C H three C O C H three के साथ लाल फास्फोरस की उपस्थिति में एच आई के साथ क्रिया कराएँ और डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर तो प्रोपेन हमें प्राप्त होता है, क्योंकि एसीटोन में तीन कार्बन है इसलिए प्रोपेन हमें प्राप्त होता है। एसिटल्डिहाइड में दो कार्बन है इसलिए एथिन प्राप्त होता है और एस, एथिल अल्कोहल में भी दो ही कार्बन है इसलिए हमें एथिन प्राप्त होता है। ठीक है, प्रोपेन प्राप्त होगा यहाँ पे एच टू और आई टू प्राप्त होगा, मतलब एच टू आई टू हमें प्राप्त होगा, बाकी कार्बन alkane बनाने में लग जाते हैं। एसिटिक एसिड में कितने दो कार्बन है तो ज़रूर है एथेन ही प्राप्त होगा। ठीक है, और एच टू और आई टू प्राप्त होगा। कार्बोनिक, कार्बोनिल यौगिकों के H Z N H G तथा सांद्र एच सी एल द्वारा अपचयन करने पर क्या प्राप्त होता है?
जिंक अमलगम, जिंक अमलगम कहते हैं जेड एन एच जी को कहते हैं जिंक अमलगम तथा सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड सांद्र एच सी एल की क्रिया से कार्बोनिल समूह का मैथिल समूह, कार्बोनिल समूह का मेथिल समूह में परिवर्तन क्लीमेंसन अपचयन कहलाता है। तो कौन सा अपचयन है ये? क्लीमेंसन अपचयन। क्लीमेंसन अपचयन के बारे में हम बात कर रहे हैं। क्लीमेंसन अपचयन हमारा कौन सा अपचयन है? ये अपचयन कहलाता है जब कार्बोनिल समूह को मेथिल समूह में परिवर्तन किया जाता है, वो भी जिंक अमेलगम और सांद्र एच सी एल की उपस्थिति में, तब बन जाता है क्लीमेंसन अपचयन। तो इसमें क्या है? सी ओ, इसमें क्या क्या है, क्या क्या लिखा है? सी ओ, जिंक एमेलगम और सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड के में अपचयन होगा तब हमें क्या बनेगा, क्या प्राप्त होगा? सी एच टू, सी ओ का क्या बन जाएगा? Carboxylic carbonyl group, C O, C O जो कार्बोनिल ग्रुप है वो हट जाएगा, एच टू लग जाएगा इसमें, तो मिथिल, मेथिलीन, मेथिलीन ग्रुप बन जाएगा और एच टू ओ प्राप्त होगा। एसिटल्डिहाइड के साथ जैसे क्रिया है C H three C H O, तो इसमें सी ओ जो है सी एच ओ में सी ओ होता है तो उसकी जगह पर सी एच टू हो जाएगा, सी एच टू हो जाएगा और एक एच तो है ही सी पे, सी एच में एक एच है तो सी एच थ्री हो जाएगा, C H three C H three क्या हो जाएगा? सी टू एच सिक्स, तो ये सी टू एच एन का प्राप्त हो जाएगा और वाटर प्राप्त होगा। ऐसे C H three C O C H three में सी ओ ग्रुप में सी एच टू हो जाएगा तो C H three C H two C O H three ये प्राप्त होगा, हमें प्रोपेन प्राप्त होगा। कार्बोनिल यौगिकों का अपचयन सोडियम, सोडियम इथॉक्साइड की उपस्थिति में हाइड्रोजन के द्वारा भी किया जाता है, इस जिससे Alkane प्राप्त होती है। सोडियम एथॉक्साइड की उपस्थिति में कार्बोनिल यौगिकों के हाइड्रोजन से अपचयन द्वारा एल्केनों का बनना वुल्फ किश्नर अपचयन कहलाता है। वुल्फ किश्नर अपचयन देख लेते हैं किस प्रकार है। इसमें एसिटल्डिहाइड है, एसिटल्डिहाइड का जब हाइड्रोजन के साथ N H two N H two, hydrogen जो होती है N H two N H two, hydrogen के साथ जब अपचयन कराते हैं तो एक वाटर निकल जाता है। वाटर निकलने से क्या बनता है? एसिटल्डिहाइड हाइड्रोजोन बन जाता है। एसिटल्डिहाइड हाइड्रोजोन। एच टू जहाँ से ये निकला है इस जगह पर डबल बॉन्ड लग जाएंगे, ओ निकल जाएगा तो डबल बॉन्ड लग जाएगा और इधर एन एन एच टू है तो इसमें एसिटल्डिहाइड हाइड्रोजोन किसे कहेंगे। इसका जब क्रिया हम C two H five O N A के साथ 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर करेंगे तो एथेन प्राप्त होगी हमें और एन टू प्राप्त होगी। एसीटोन, C H three C H three O C O जब के साथ जब क्रिया होगी तब हाइड्रोजन के साथ जब क्रिया होगी तब हमें क्या प्राप्त होगा? H two O H two O प्राप्त होता है। सी एच टू ओ निकल जाता है और हमें प्राप्त होता है एसीटोन हाइड्राजोन। एसीटोन हाइड्रोजन हमें प्राप्त होता है। C two H five O N A के साथ क्रिया कराने पर 120 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रोपेन हमें प्राप्त होगा और एन टू हमें प्राप्त होगा। इसके बाद आता है कार्बोक्सिलिक, इसके बाद आता है कार्बोक्सिलिक अम्लों से क्रिया। कार्बोक्सिलिक अम्लों से बसीय अम्लों के विकार्बोक्सिलीकरण से बसीय अम्ल के सोडियम लवण को, सोडियम लवण को soda lime N A O H plus C O के साथ 350 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर Alkane प्राप्त होता है। जैसे Alkane सोडियम एसीटेट ले लिया और एन ओ एच के साथ क्रिया सी ए ओ जो सोडा लाइम हो गया, 350 डिग्री सेंटीग्रेड गर्म करेंगे तो मीथेन और N A two C O three हमें प्राप्त हो जाएगा। इस अभिक्रिया में कार्बोक्सिलिक अम्ल, जो कार्बोक्सिलिक अम्ल है, से सी ओ टू का अणु कार्बोनेट के रूप में निकल जाता है, अतः इस क्रिया को विकार्बोक्सिलीकरण कहते हैं। बसीय अम्ल के सोडियम तथा पोटेशियम लवणों के विद्युत अपघटन से कोल्बे कोल्बे अपघटन में क्या होगा कि पोटेशियम पर पोटेशियम एसीटेट ले लेते हैं, इसमें विद्युत अपघटन कराते हैं तो इसका एनायन और कैटायन में टूट जाता है। अब एनोड पर एनोड पर क्या जाएगा? कैटायन जाएगा। C H three C double O ion जो है वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण इलेक्ट्रॉन को निकाल देगा और C H three C double O बन लेगा। ऐसे दो मॉलिक्यूल मिलकर C C two H five C two H six और सी ओ टू का निर्माण करेंगे। पोटेशियम प्लस जो है वो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेगा और के बन जाएगा। ऐसे दो के वाटर के साथ क्रिया करके के ओ एच और एच टू का निर्माण करेंगे और एच टू कहाँ निकलेगी? कैथोड पर निकलेगी और सी ओ टू कहाँ निकलेगी? एनोड पर निकलेगी। भौतिक गुण देख लीजिए इसके। Alkane सी वन से सी टू तक रंगहीन होती हैं, जो Alkane होती हैं जिनका सी वन पहला का एक कार्बन होता है, चार कार्बन तक की होती हैं, रंगहीन होती हैं, गंधहीन गैस होती हैं। सी फाइव से सी सत्रह तक की रंगहीन होती हैं, गंधहीन द्रव होती हैं, वो गैस होती हैं, ये द्रव होती हैं और उच्च सदस्य ठोस होते हैं। इसके ज़्यादा तथा इससे ज़्यादा ऊँचे जो होता है वो सारे सदस्य ठोस होती हैं। ये ध्रुवीय विलायकों जैसे जल में अविलय, परंतु अध्रुवीय विलायकों जैसे क्लोरोफॉर्म, एसीटोन, ईथर में विलय होते हैं। इनके ध्रुवीय जो होते हैं वो जल में अविलय होते हैं और अध्रुवीय जो विलायक जो होते हैं, अध्रुवीय विलायक जैसे, जैसे क्लोरोफॉर्म, एसीटोन, ईथर, इसमें ये विलय होते हैं। इनकी विलयता अणु भार के बढ़ने के साथ साथ कम होती जाती है। जैसे जैसे अणुभार बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे इनकी विलयता कम होती चली जाएगी। एल्केनों के क्वथनांक परमाणु अणुभार के बढ़ने के साथ साथ बढ़ते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बात क्या हो गई कि ईथर की इनकी अणुभार बढ़ने के साथ साथ इनकी विलयता कम होती है, लेकिन इनका क्वथनांक जो है वो बढ़ता चला जाता है। अणुभार समान होने पर समान होने पर पार्श्व पार्श्व श्रृंखलाओं के बढ़ने के साथ साथ क्वथनांक कम हो जाता है। अणुभार समान है लेकिन पार्श्व साइड चेन है वो बढ़ती जा रही है तो क्वथनांक इसका कम होता चला जाएगा। इसका कारण ये है कि साइड चेन के बढ़ने के साथ साथ अंतरा अणुक बल घटते चले जाते हैं। जैसे जैसे साइड चेन बढ़ती जाएँगी वैसे अंतर अणु बल घटते चले जाएँगे। एन पेप्टेन, आइसोपेप्टेन, नियोपेप्टेन के क्वथनांक निम्नलिखित क्रम में होते हैं, मतलब क्वथनांक जो होते हैं वो घटते चले जाते हैं। घटने से क्या होगा, घटते चले जाते हैं। अब घटते चले जाएँगे तो क्या होगा कि पेंटेन और क्वथनांक सबसे कम होगा, आइसोपेंटेन का उससे ज़्यादा होगा और एन पेंटेन का उससे भी ज़्यादा होगा। तो सबसे ज़्यादा एन पेंटेन का क्वथनांक होगा और न्यू पेंटेन का सबसे कम क्वथनांक होगा। ठीक है, तो इसके बाद आता है सम कार्बन वाले एल्केनों के क्वथनांक अपने से कम तथा अपने से अधिक संख्या वाले एल्केनों के क्वथनांक से अधिक होते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या हो गया कि इनका गलनांक होता है, सम कार्बन वाले एल्केनों के गलनांक अपने से कम मतलब इनसे कम तथा इन अपने से अधिक अपने से विषम कार्बन वाले एल्केनों के गलनांक से अधिक होते हैं। इसका कारण ये है कि सम कार्बन की संख्या वाले एल्केनों के कार्बन श्रृंखला के सिरों पर स्थित कार्बन परमाणु विपरीत पक्षों में होते हैं, जबकि विषम कार्बन वाले एल्केनों में कार्बन श्रृंखला के सिरों पर स्थित कार्बन परमाणु समान पक्ष में होते हैं। अतः सम कार्बन वाले सम कार्बन संख्या वाले एल्केनों के अणु परस्पर एक इस प्रकार जुड़ते हैं कि इनके अंतर अणु आकर्षण बल अधिक होते हैं, परिणामस्वरूप गलनांक अधिक हो जाता है। इंपॉर्टेंट बात। और एल्केनों के के घनत्व अणुभार के बढ़ने के साथ साथ बढ़ते हैं। एल्केनों के घनत्व जो होते हैं वो अणुभार बढ़ने के साथ साथ बढ़ते चले जाते हैं। 0.8 ग्राम पर सीसी होने पर स्थिर हो जाते हैं और जल की अपेक्षा हल्के होते हैं। और जल की अपेक्षा ये कैसे होते हैं? हल्के। जल की अपेक्षा हल्के होते हैं, लेकिन इनकी जो घनत्व है zero point one, zero point eight gram पर सीसी होने पर ये स्थिर हो जाते हैं। रासायनिक गुणों में हैलोजनीकरण देख लीजिए। हैलोजनीकरण तो आपको पता ही है, क्लोरीन के साथ जब क्रिया होती है तो एल्किल हैलाइड एल्किल क्लोराइड बनता है। जैसे कि C H C H four का जब क्लोरीन की क्रिया होगी तब C H three C L बनेगा, फिर C H two C L two बनेगा, उसके बाद फिर C H C L three बनेगा, फिर सी सी एल फोर बनेगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड का निर्माण हो जाएगा। क्रियाविधि किस प्रकार होती है? पहली श्रृंखला प्रारंभ पद है, उसमें क्या होता है? क्लोरीन सी एल टू जो है सी एल आयन में मुक्त मूलक में टूट जाता है। श्रृंखला संचरण संचारण पद में क्या होता है कि क्लोराइन जो मुक्त मूलक है क्लोरीन का, वो मेथेन के साथ क्रिया करेगा और मेथेन का मुक्त मूलक बना लेगा, बाकी एच सी एल बना लेगा। मेथेन का मुक्त मूलक जो है वो क्लोरीन के साथ क्रिया करेगा और मेथिल क्लोराइड बना लेगा और क्लोरीन को मुक्त मूलक मुक्त मूलक बना देगा। श्रृंखला समापन में क्या है, जो मुक्त मूलक होते हैं वो आपस में जुड़ जुड़ कर रिएक्शन आपस में रिएक्शन कर लेते हैं। जैसे क्लोरीन क्लोरीन के मुक्त मूलक हैं तो क्लोरीन बना लेंगे, क्लोरीन और मीथेन के मुक्त मूलक हैं तो मिथाइल क्लोराइड बना लेंगे, और मीथेन मीथेन के हैं तो एथेन बना लेंगे। ठीक है, हैलोजन का मुक्त मूलक क्रिया में बने हैलाइड पर भी आक्रमण कर सकता है, जिससे एक नया मुक्त मूलक बनता है। ये C H two C L है। ये मुक्त मूलक हैलोजन के साथ क्रिया कर हैलो कर डाई हैलोजन व्युत्पन्न और मुक्त क्लोरीन मूलक बनाता है। ये प्रक्रम इस प्रकार तक तब तक चलती है जब तक कि सभी हाइड्रोजन क्लोरीन से प्रतिस्थापित नहीं हो जाते हैं। ठीक है, उच्च सदस्यों के सभी संभव मोनोक्लोराइड प्राप्त होते हैं। मार्कोनिकॉफ नियम के अनुसार प्रतिस्थापन निम्न प्रकार से होता है। प्रोपेन जो होते हैं इनके साथ क्लोरीन के साथ क्रिया होती है तो टू क्लोरोप्रोपेन होता है और वन क्लोरोप्रोपेन बनता है, लेकिन वन क्लोरोप्रोपेन माइनर होता है और मेजर जो होता है वो टू क्लोरोप्रोपेन होता है। टू मैथिल ब्यूटेन के साथ जब क्रिया होती है तब two chloro two methyl butane बनती है और two chloro three methyl butane बनती है, जबकि ये three two chloro three methyl butane butane जो होती है वो कम मात्रा में बनती है और मुख्य मात्रा जो होती है वो अधिक मात्रा जो होती है वो two chloro two methane methyl butane होती है। बी are to के साथ जब क्रिया होती है, के साथ जब क्रिया उप, उपयुक्त क्रिया होती है तब आयोडीन बी are to के साथ तो सेम क्रिया होती है और क्लोरीन की जैसी ही होती है, लेकिन आयोडीन के साथ जब उत्कर ये क्रिया जो है उत्क्रमणीय क्रिया क्या होती है, आयोडीन के साथ कैसी होती है, उत्क्रमणीय क्रिया होती है, रिवर्सिबल क्रिया होती है। सी टू एच सिक्स जब आई टू के साथ क्रिया करेगा तो रिवर्सिबल क्रिया होगी, C two H five I बनेगा और एच आई बनेगा। ठीक है, इस क्रिया को अनुत्क्रमणीय बनाने के लिए इसे ऑक्सीकारक पदार्थों से से की उपस्थिति में कराते हैं। एच एन ओ थ्री है, एच जी ओ है, एच आई ओ थ्री है, ये ऑक्सीकारक है। आयोडिक अम्ल, ये सब ऑक्सीकारक हैं। इनके साथ क्रिया कराने पर ये ऑक्सीडेशन हो जाता है, ऑक्सीजन के साथ क्रिया हो जाती है। देखिए आर एच की जब आई टू के साथ क्रिया होगी, साथ में ऑक्सीजन भी लग जाएगा, तब टू are आई बनेगा और एच टू ओ बन जाएगा। ऐसे ही C two S six, C two, C two S six के साथ जब क्रिया आई टू और ओ के साथ क्रिया होगी तब ये C two H five I और एच टू ओ बन जाएगा। फ्लोरीन के साथ ये विस्फोटक होती है, C H four plus four F two plus C F four plus four H F बनेगा और जो कि विस्फोटक बनता है। नाइट्रीकरण में क्या होता है कि N H N O three के साथ जब क्रिया होगी चार सौ से पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर तो नाइट्रो एल्केन बन जाता है और पानी बनेगा। जैसे चार सौ साढ़े चार सौ डिग्री सेंटीग्रेड नाइट जब नाइट्रिक अम्ल के साथ क्रिया सी एच फोर के साथ क्रिया होगी तो नाइट्रोमेथेन प्राप्त होगा। प्रोपेन के साथ जब क्रिया होगी तब ये प्रोपेन के मिश्रण प्राप्त होती हैं। टू नाइट्रोप्रोपेन बन जाता है, वन नाइट्रोप्रोपेन बन जाता है, नाइट्रोएथेन और नाइट्रोमेथेन का निर्माण हो जाता है। सल्फोनेशन की क्रिया जब होती है तब इस एल्थेन में H two S O four के साथ जब क्रिया होगी तब क्या होगा, ये एस ओ थ्री एच बने बन जाएगा। चार डिग्री सेंटीग्रेड पर R S O three H one प्राप्त होगा और एफ आई वाटर प्राप्त होगा। ऑक्सीडेशन की क्रिया जब होती है तब मतलब C X H Y X Y plus Y upon four O two X C O two plus X Y upon two H two O, ये रिएक्शन इस तरह से होती है। नियंत्रित ऑक्सीडेशन जब होता है तो एल्केनों का नियंत्रित ऑक्सीडेशन करने पर अल्कोहल, एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक अम्ल कार्बोक्सिलिक अम्ल माध्यमिक क्रियाफलों के रूप में सी ओ टू अंतिम क्रियाफल के रूप में प्राप्त होता है। सी ओ टू अंतिम क्रियाफल के रूप में प्राप्त होता है। मैथेन है, मेथिल अल्कोहल है, हाफ ओ टू के साथ क्रिया होगी तो अस्थायी बन जाएगा, वाटर निकलेगा इसमें से तो फॉर्मेल्डिहाइड बन जाएगा, फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मिक अम्ल बनेगा, उसके बाद फिर ऑक्सीजन की क्रिया अस्थायी बनेगा, उसके बाद वाटर निकलेगा तो सी ओ टू बन निकल जाएगी। उत्प्रेरक ऑक्सीडेशन, कैटालाइटिक ऑक्सीडेशन में देखिए, कैटालाइटिक ऑक्सीकरण के ऑक्सीडेशन करने पर मेथेन, मेथेन, मेथिल अल्कोहल और फॉर्मेल्डिहाइड देता है, जबकि उच्च समजात बसीय अम्ल देते हैं, जबकि उच्च समजात जो होते हैं वो बसीय अम्ल देते हैं। मेथेन क्या देता है? मेथिल अल्कोहल और फॉर्मेल्डिहाइड देता है। तो मेथेन की क्रिया जब क्रिया आएगी ऑक्सीजन के साथ C U tube, copper tube के अंदर 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर 100 वायुमंडल दाब पर, तब ऑक्सीजन का एक नौ अनुपात एक के रूप में क्रिया होगी सी मीथेन और ऑक्सीजन की, और बनेगा मेथिल अल्कोहल बन जाएगा।
सी एच फोर की जब ऑक्सीजन के तब तो ऑक्सीजन के साथ M M O O molybdenum oxide के साथ क्रिया होगी तो फॉर्मेल्डिहाइड बनेगा और एच टू ओ बनेगा। C H three C H three ethane के साथ क्रिया जब होगी तब M N C H three C double O O two के साथ क्रिया होगी और एसिटिक अम्ल और एच टू एसिटिक अम्ल और एच टू ओ प्राप्त होगा। समावयवी समावयवीकरण मतलब आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म इस किसी यौगिक का समावयविक यौगिक में परिवर्तन समावयवीकरण कहलाता है। किसी कोई यौगिक है उसका हमने आइसोमेर आइसोमर बना दिया तो ये कहलाएगा आइसोमेरिज्म, आइसोमेराइजेशन कहता कहलाता है। जैसे कि एन ब्यूटेन को aluminium chloride A L C L three तथा एच सी एल की उपस्थिति में तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड गर्म करते हैं तब हमें क्या प्राप्त होता है, आइसोब्यूटेन हमें प्राप्त हो जाता है। एरोमेटिकरण छः या अधिक कार्बन युक्त एल्केनों को उचित उत्प्रेरक की उपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करने पर एरोमेटिक एरोमेटिक यौगिक हमें प्राप्त हो जाते हैं। जैसे एन हेक्सेन है, इसकी जब क्रिया हम C R two O three plus A L two O three इसकी छः सौ डिग्री में कराते हैं तो बेंजीन प्राप्त होती है और हाइड्रोजन हमें प्राप्त हो जाती है। एन हेप्टेन के साथ क्रिया कराएँगे तब टोल्यून प्राप्त होगी, टोलुइन टोलुइन और एच टू प्राप्त होगी। भंजन क्रिया करें, क्रैकिंग, क्रैकिंग में क्या होता है, मेथेन की जब एथिलीन के साथ क्रिया करा कराते हैं तो प्रोपेन वायु की अनुपस्थिति में एल्केन के तापीय अपघटन को भंजन कहते हैं। तापीय अपघटन को अच्छा ताप्त प्राप्त प्रक्रिया फलों की प्रकृति ताप दाब उत्प्रेरक और एल्केन की संरचना पर निर्भर करता है। उदाहरण के लिए प्रोपेन के भंजन से निम्नलिखित क्या होती है, प्रोपेन है तो प्रोपेन के भंजन से क्या बनेगा, एथिलीन बनेगा, मैथेन बनेगा। अगर ये नहीं बनेगा तो प्रोपीन बनेगी और एच टू बनेगा, सही है। तो इस प्रकार हमारा आज का जो चैप्टर है एल्केन वो समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट चैप्टर जो हम अगले बार से देखेंगे वो साइक्लो एल्केन का देखेंगे। आज तक हमने आपको हिंदी मीडियम का कोर्स करा दिया एल्केन का। ये थर्ड वीडियो थी, पहली सेकंड वीडियो और फर्स्ट वीडियो भी हमने आपको करा दी है। वीडियो आप देख लें, चेक कर लें, ठीक है। और पहली बार मेरे चैनल पर आज सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें मेरी इस वीडियो को तथा सब्सक्राइब अपने साथियों के साथ शेयर करें।